अगर आपको खट्टा टेस्ट बहुत पसंद है यानि खट्टा थोड़ा सा मीठा इस तरह का स्वाद आपको पसंद है आप मूँ का स्वाद बढ़ाना चाहते है यानि अगर आपको खाना खाने का ठीक से मन नहीं होता इतनी भूख नहीं लगती या पेट में गैसे लगते है ब्लोटिंग जैसे लगता है या फिर आप आपके लीवर को थोड़ा सा एक्टिवेट करना चाहते है तो ये वीडियो है इस वीडियो में हम ऐसी ही एक बहुत गुंड़कारी अर्वेदिक वनसपति के बारे में आपको बताएंगे अब देखे यह कोकम इसे अर्वेद में व्रुक्षामल लगा जाता है हिंदी में इसे कोकम कहा जाता है इसके अलावा मराथी में इसे आमसूल या कोकनी और यह पकने पे जामुनी लाल रंके होते हैं, इसमें बीज रहते हैं, तो इन बीजों को निकालके जब फलों को सुखाया जाता है, तो इन फलों को कोकम या आमसूल कहा जाता है, जो बीजों से तेल जैसे निकलता है, तो उस तेल मोम के जैसा वो जम जाता है, तो उसे कोकम का तेल या फिर कोकम बटर भी कहा जाता है कोकम का जो फल है तो इसका पके हुए फल का जो स्वाद बताया है वो है मधूर आमला याने मिठा स्वाद इसमें है और खटापन भी है इसकी जो तासीर बताए हुई है वो है उश्णविरे यानि ये गरम स्वभाव की अउशदी है इसके अलावा इसके जो मुख्य गून बताए है तो वो है लगुरुक्ष यानि पचने के लिए ये बहुत हलका है जल्दी से पच जाता है और रुक्षता यानि हलका सा रुखापन ये शरीर में कर सकता है लगू रुक्ष होने के बावजूद भी ये वात को बढ़ाता नहीं है उल्टा ये वात को कम करता है तो वात और कफ के लिए ये बहुत अच् जैसे ये तृष्णा निग्रहन करने वाला है किसी को अगर बहुत ज्यदा प्यास लगती है गलास उकता है बार-बार पानी पीने का मन करता है तो वो इसको कम का सेवन कर सकते है ये दीपण करने वाला यानिन जो हमारा जठरागनी है उसको बढ़ाने वाला है, रूची कर है, याने मुग का स्वाद बढ़ाने वाला है, यहां तक कि इसे यकृतो तेजक कहा गया है, लीभर को यह एक्टिवेट करने वाला है, अगर आपको लीभर से संबंदित कोई विमारी है, जैसे फैटी लीभर वग रहे हैं, तो भी आप इसे ले सकते हैं, इसके अलावा यह वाता अनुलोमन करने वाला है, वात का अनुलोमन करने वाला, याने जो वात की दिशा है, उसको सही तरह से इस वात को लेके जाने वाला है, तो इसलिए किसी को पेट में गैस लगती है, या फिर ब्लोटिंग है, पेट में भारीपन है या बहुत ज्यादा डकारे आती है तो उन सभी तकलीफों को कम करने के लिए ये कोकम मदद करता है ये ग्राही है यानि अगर किसी को पतले दस्त हो रहे है या फिर बार-बार जुलाब होते है बार-बार जाना पड़ता है या फिर जैसे संग्राणी व्यादी है यानि उनको बार-बार मल के लिए जाना पड़ता है तो उसको कम करने वाला है यहां तक इसे रक्त-पित्त का शमन करने वाला यानि किसी को मल के द्वारा भी अगर शरीर से खुण निकल रहा है तो उसको भी रोकने वाल मिल यह हैं तो इस तरह से बहुत सारे फाइदे हमें इसके मिलत तो यह कोकम इसका फांठ बना के आप ले सकते हैं, अपने र्खाते हो occupied दिया है। प्यास लगती है, बहुत गलास उखता है, तो इस अवस्था में इस कोकम से बना हुआ शर्बत भी आप ले सकते है, एक सोल कड़ी नाम से भी महराश्रो और कोकन के तरफ एक बहुत ही ट्रैडिशनल रेसिपी बनाई जाती है, जिसमें कोकम को जो कच्छा नारियल है उसके सा बहुत ही कम कॉंटिटी में इसे डालना पड़ता है, तो आप इसे डाल में भी यूज कर सकते हैं, यहां तक आप कोई चटनी बना रहे है और आपको थोड़ा खटा स्वाद उसमें चाहिए तब भी आप इस कोकम को वहाँ पे यूज कर सकते हैं, तो इस तरह से के लिए भी आप यूज कर सकते हैं, जैसे बारिश के दिनों में या ठंडियों में तवचा फट जाती है, या तवचा में बहुत ड्राइने साती है, जैसे फटी एडिया है या ग्रैक हील्स है, तो बहाँ पे लगाने के लिए भी जो कोकम बटर है बहुत अच्छी आउश कीची, फिर मिलेंगे अगले विडियो में अयर्वेत को अपनाये स्वास्त रहे, नमस्कार